एक बार की बात है कि यमुना नदी में एक मीठे पानी की झील में एक जहरीला सांप रहा करता था, जिसका नाम कालिया था। कालिया इतना जहरीला था कि धीरे धीरे उसका जहर यमुना नदी के पानी को भी जहरीला बना रहा था। एक दिन उस नदी के किनारे पर एक गाय चराने वाला गया और उसने उस नदी से पानी पीना शुरू कर दिया। पानी पीते ही उस व्यक्ति की मौत हो गई। जब shri Krishna को इस बात का पता चला तो Krishna यमुना नदी में कूद गए और नदी की गहराई में जाने लगे। नदी की गहराई में गए तो वह जोर जोर से सांप को पुकारने लगे। उस समय Krishna को नदी में गए हुए काफी समय हो गया था। यह देखकर लोग चिंतित होने लगे थे। उसके बाद कालिया सांप नदी के अंदर से बाहर निकला और shri Krishna के सामने आया। सामने आते ही shri Krishna पर आक्रमण कर दिया। देखते ही देखते shri Krishna उस कालिया सांप के सर पर नाचने लगे। वह कालिया सांप पांच सर वाला विशाल सांप था। shri Krishna इतनी तेजी से नाचने लगे थे कि कालिया सांप के मुंह से खून निकलने लगा। जब यह बात कालिया की पत्नी को पता चली तो वह shri Krishna के सामने कालिया के जीवन की भीख मांगने लगी। shri Krishna ने कालिया सांप को यमुना नदी को छोड़कर रामायण का द्वीप में जाने के लिए कहा और उसे यह आश्वासन भी दिया कि उन पर कभी भी गरुड़ हमला नहीं करेंगे, क्योंकि उसके सिर के ऊपर Krishna के पैरों के निशान छप चुके हैं। यह सुनकर कालिया सांप बहुत ज्यादा खुश हो गया और फिर वह अपनी पत्नी के साथ यमुना नदी को छोड़कर वहां से दूर चला गया। इस प्रकार shri Krishna ने कालिया सांप से गांव वालों की रक्षा की। अगर पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।